देखिए, निमंत्रण तो जहाँ भी आदमी का संबंध होता है तो इस तरह के अवसर पे आदमी निमंत्रण देता है, तो उसी हिसाब से हम भी निमंत्रण दे रहे हैं। महागठबंधन में अधिकांश लोगों को चिवड़ा, देखिए चिवड़ा तो दो जगह का मुख्य रूप से बिहार में फेमस होता है। एक होता है चंपारण के इलाके का।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। 14 जनवरी यानी कि तिल संक्रांत का भोज पूरे देश के साथ साथ बिहार में भी बड़े धूमधाम से इसे मनाया जाता है। ख़ास तौर पर बिहार की सियासत की अगर बात करें तो बिहार की सियासत में इस भोज का बड़ा महत्व है। इससे पहले जब लालू प्रसाद यादव और वशिष्ठ नारायण सिंह जैसे लोग अपने आवास पर भोज दिया करते थे और इस बार भी जो है वो राबड़ी हाउस पर भोज का आयोजन किया गया है। साथ ही साथ उपेन्द्र कुशवाहा ने भी जो है इसका आयोजन किया है। बता दें आपको कि वशिष्ठ नारायण सिंह जो कि जेडीयू के वरिष्ठ नेता हैं, 22 साल से लगातार वो इस आयोजन को करते आ रहे थे और जिसमें दलों की सीमाएं भी टूटती थी, जिसके बाद जो है कई लोग पार्टी से इतर हट के दूसरे भी, भी शामिल होते थे, तो इसलिए इसको कहा जाता है सियासत का भोज। और अब देखिए उपेन्द्र कुशवाहा को ये जिम्मेवारी दी गई है वशिष्ठ नारायण सिंह की तरफ से। उपेन्द्र कुशवाहा ने वशिष्ठ नारायण सिंह से कहा कि हम भोज करने जा रहे हैं और वशिष्ठ नारायण सिंह इस बार अपने आवास पर भोज नहीं बल्कि उपेन्द्र कुशवाहा इस भोज को कर रहे हैं। सवाल उपेन्द्र कुशवाहा से पूछा गया कि आखिरकार इस भोज में किनको किनको निमंत्रण है। उन्होंने कहा कि महागठबंधन के सभी घटक दल तो रहेंगे ही, साथ ही साथ अन्य जो लोग हैं वो भी इस भोज में आमंत्रित रहेंगे। साथ ही साथ यह भी कहा जाता है कि इन सब जो भोज होता है तो इसमें दलों की सीमाएं भी टूट जाती है। अब बात करें भारतीय जनता पार्टी से भी क्या उपेन्द्र कुशवाहा जो है आमंत्रित करेंगे, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को भी बुलाएंगे, यह सवाल उपेन्द्र कुशवाहा से पूछा गया। उन्होंने इसका जवाब दिया है कि ऐसे मौके पर इस तरीके से नहीं देखा जाता है, जिनसे व्यक्तिगत संबंध होता है उनको जो है निमंत्रण दिया जाता है, आमंत्रित किया जाता है। साथ ही साथ आरजेडी की बात करें हम तो तेजस्वी यादव, पहली बार तेजस्वी यादव की अगुवाई में ये भोज 10 सर्कुलर राबड़ी हाउस पर किया जा रहा है। पूरी तैयारी चल रही है, लगातार जो नेताओं को आमंत्रित करने का सिलसिला है वो भी दोनों तरफ से जारी है, जहां आरजेडी की तरफ से तो वहीं जेडीयू की तरफ से भी सभी को निमंत्रण भेजा जा रहा है। लेकिन उपेन्द्र कुशवाहा ने क्या कुछ कहा है इस सारे मामले को लेकर, दही चूड़ा भोज को लेकर, सुनिए इस बयान को।
ये चिवड़ा दही के भोज में चिवड़ा दही तिलकुट सब्जी यही इंतजाम होता है और लोगों को आमंत्रण जा रहा है।
तैयारी है, लोगों को कोई दिक्कत ना हो यहाँ खाने में, एक दूसरे से मिलने में, यही तैयारी है।
हम निमंत्रण भेज रहे हैं मतलब कहाँ कहाँ जा रहा है कुछ?
देखिए, निमंत्रण तो जहाँ भी आदमी का संबंध होता है तो इस तरह के अवसर पे आदमी निमंत्रण देता है, तो उसी हिसाब से हम भी निमंत्रण दे रहे हैं। महागठबंधन में अधिकांश लोगों को, चाहे पार्टी के लीडर्स हों, कार्यकर्ता हों, उनको अपनी पार्टी के अंदर भी या व्यक्तिगत रूप से दल की सीमा से बाहर भी, अब मीडिया के बंधु हैं, कोई कॉलेज के टीचर हैं या पॉलिटिकल भी कोई जिनसे व्यक्तिगत संबंध है, तो वहाँ दल की सीमा ऐसे अवसरों पे नहीं रहती है, तो उस हिसाब से निमंत्रण जा रहा है।
जी। ज़्यादा तो सभी दल के नेताओं को देते थे।
हाँ, इसलिए हमने कहा कि इसलिए हमने कहा कि अपने गठबंधन के अंदर तो अधिकांश लोगों को देंगे, BJP में व्यक्तिगत संबंध किसी से अगर है तो उसके आधार पर देंगे, कोई पार्टी के आधार पर BJP में नहीं देंगे।
आप लोग BJP BJP के नेताओं को भी देंगे। जी। कहाँ कहाँ से आ रहा है सर चूड़ा और?
चिवड़ा देखिए, चिवड़ा तो दो जगह का मुख्य रूप से बिहार में फेमस होता है। एक होता है चंपारण के इलाके का मिर्चैया चिवड़ा और दूसरा होता है भागलपुर के इलाके का कतरनी चिवड़ा और तिलकुट गया का। तो उसी हिसाब से सब जगह से आ रहा है।
सर मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर हो रही है लगातार। जो सहयोगी दल है उनकी तरफ़ से डिमांड होने लगा, कांग्रेस करे कि दो सीट मिलना चाहिए।
देखिए, मंत्रिमंडल विस्तार के बारे में सरकार से संबंधित मामला है तो माननीय मुख्यमंत्री जी ही बात कर सकते हैं या सरकारी कोई प्रवक्ता बात कर सकते हैं इस पर, यह मेरा विषय नहीं। जैसा क्या है, हर जगह हर घर में संक्रांति मनाया जाता है।
सियासी भोज
नहीं नहीं, कोई सियासी भोज नहीं है, अब अर्थ लगाने वाले लोग लगाएं, लेकिन सियासी भोज नहीं है, राजनीति से भोज का क्या संबंध है?
क्या क्या लगता है कुछ, क्योंकि चौदह तारीख के भोज से नया बदलाव होते रहा बिहार में, इस बार भी कुछ दिखेगा?
नहीं नहीं, देखिए, उस तरह से नहीं, कोई बदलाव के मकसद से भोज का आयोजन नहीं है, उस नज़र से देखने की जरूरत नहीं। धन्यवाद।